हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको Fabric Patti और Lace के साथ palazzo Pant का सबसे खूबसूरत और एकदम नया डिज़ाइन बनाना सिखाऊंगी। ये डिज़ाइन आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। तो चलिए हम डिज़ाइन बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें अपनी Fabric Patti रेडी करनी है। तो उसके लिए मैंने सेम palazzo Pant वाले फैब्रिक से ये एक पट्टी कट की है। ये पट्टी ना मैंने एक इंच चौड़ी ली है, ये देखिए, ठीक है। और लंबाई में हमें थोड़ी ज़्यादा लेनी है क्योंकि हमें इससे छोटी छोटी पट्टियाँ कट करनी है और इसकी उल्टी साइड पे ऐसे पेपर पेस्टिंग भी लगा लेनी है। अब हमने ना दोनों तरफ से एक एक पैर ना इसे अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड कर देना है और यहाँ पे ना ये वाली ग्लू स्टिक लगा लेनी है पट्टी के ऊपर, ऐसे पूरी पट्टी पे लगा लेंगे ये ग्लू स्टिक। ऐसे ग्लू स्टिक के साथ ना ये पट्टी बहुत ही आसानी से रेडी हो जाती है और बिगनर्स के लिए ये तो बहुत ही ईजी रहेगा डिज़ाइन बनाना। तो ऐसे हमने पूरी पट्टी पे ग्लू स्टिक लगा ली है। अब हमने ना इस पट्टी को ऐसे फोल्ड कर देना है और हाथों के साथ ना अच्छे से प्रेस कर देना है इसे ऐसे, फिर ये चिपक जाएगी, ये खुलेगी भी नहीं। ग्लू स्टिक के साथ ना आप कितनी भी पतली पट्टी रेडी कर सकते हो आसानी से। तो इस तरीके से पट्टी को रेडी करके ना इसे मैं प्रेस करके अभी आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने ना ग्लू स्टिक लगा के ना इसे प्रेस भी कर लिया है और ये अच्छे से चिपक भी गई है। अब ये खुलेगी नहीं। अब हमें इससे छोटे छोटे पीसेस कट करने हैं। तो मैंने ऐसी दो तीन पट्टियाँ रेडी कर ली हैं। साढ़े तीन तीन इंच के इससे पीसेस मैं कट कर रही हूँ। तो सारी पट्टियों से हमने पीसेस ऐसे कट कर लिए हैं। अब हम इन पट्टियों को ना ये वाले पेपर के ऊपर रख के स्टिच करेंगे। तो ये पेपर ना मैंने लंबाई में palazzo Pant की मोहरी के जितना ही लिया है और चौड़ाई में ना मैंने इस पर ये दो मार्क किए हैं। ये मार्किंग ना मैंने लगभग सवा दो इंच चौड़ी रखी है, ये देखिए दो इंच दो पॉइंट। तो ऐसे हमने सीधी सीधी मार्किंग कर लेनी है। अब हमने एक पट्टी लेनी है और उसे ऐसे डायगोनल शेप में रखना है और यहाँ पे ना पट्टी के बिल्कुल किनारे पे सिलाई लगा लेनी है। तो जो अगली पट्टी है ना वो हमने एक पैर के गैप पे ऐसे रखनी है और यहाँ पे भी सिलाई लगा लेनी है। ऐसे ही ना हमने एक एक पैर का गैप लेते जाना है और सारी पट्टियों को ना पैटर्न के ऊपर ऐसे स्टिच कर लेना है। तो ऐसे मैंने सारी पट्टियों को ना पेपर के ऊपर स्टिच कर लिया है। अब हमने ना इसके दोनों साइडों पे ना Lace स्टिच करनी है। तो मैं इस पे ना ये वाली Lace स्टिच करूँगी, ठीक है। Lace को ना इसके ऊपर ऐसे रखेंगे और Lace की किनारी को दबाते हुए सीधी सीधी सिलाई लगा लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे Channel पर नए हैं तो मेरे Channel को Subscribe कर लीजिए, साथ में बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो एक तरफ हमने ऐसे Lace को स्टिच कर लिया। अब हमने दूसरे किनारे पे भी ना ऐसे ही Lace को सीधा रखते हुए स्टिच कर लेना है। तो ऐसे हमने दोनों तरफ Lace को स्टिच करते हुए ना इस पैटर्न को रेडी कर लिया है। अब हम इस पैटर्न को अपनी पैंट के साथ स्टिच करेंगे। पैंट को खोल के सीधा करके रखेंगे और पैटर्न को ना इसके ऊपर ऐसे उल्टा करके रखेंगे। दोनों को बिल्कुल बराबर रखेंगे और यहाँ पे Lace वाली सिलाई के ऊपर ही सिलाई लगा लेंगे।
तो ये वाली सिलाई हमने ऐसे लगा ली है। अब हम इस पैटर्न को नीचे की तरफ सीधा कर देंगे और यहाँ पे एक टॉप स्टिच लगा लेंगे बिल्कुल किनारे की। तो ऐसे हमने इस पैटर्न को ना अपनी पैंट के साथ स्टिच कर लिया है। अब हमने ना इसे नीचे वाली साइड से ना फोल्ड करना है। तो अपने इस पैटर्न को नीचे वाली साइड से ना फोल्ड करने के लिए मैंने सेम palazzo Pant वाले फैब्रिक से ये एक पट्टी कट की है। ये पट्टी ना मैंने तीन इंच चौड़ी ली है, ये देखिए, और लंबाई में अपने palazzo Pant की मोहरी के जितनी ही ली है। और इसकी उल्टी साइड पे ऐसे मैंने पेपर पेस्टिंग भी लगा ली है। अब हम इस पट्टी को सीधा रखेंगे और पैंट को ना इसके ऊपर ऐसे उल्टा करके रखेंगे। पट्टी को सीधा, पैंट को उल्टा रखेंगे, बराबर रखते हुए यहाँ पे भी ना हमने Lace वाली सिलाई के ऊपर ही सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पे ऐसे सिलाई लगा के ना मैंने पैंट को सीधा कर लिया है। इस पट्टी को ऐसे नीचे की तरफ कर देंगे सीधा करते हुए और यहाँ पे भी एक किनारी की सिलाई लगा लेंगे। तो ये वाली सिलाई हमने ऐसे लगा ली है। अब हमने ना इससे आधे इंच के गैप पे ना यही वाली Lace को रखते हुए स्टिच कर लेना है। यहाँ पे ना हमने Lace को ऐसे उल्टा करके रखना है, ठीक है। आधे इंच का गैप लेना है टोटल और यहाँ पे भी Lace की किनारी को दबाते हुए सीधी सीधी सिलाई लगा लेनी है। तो Lace को यहाँ पे रखते हुए हमने स्टिच कर लिया है। अब हमने इसे नीचे वाली साइड से फोल्ड कर देना है। तो उसके लिए ना हम इसे पहले ऊपर की तरफ ऐसे फोल्ड करेंगे आधा इंच और फिर फोल्ड करके ना इसे Lace वाली सिलाई के ऊपर लेके आएंगे ऐसे, और यहाँ पे भी एक सिलाई लगा लेंगे। तो ऐसे हमने इसे नीचे से फोल्ड करते हुए सिलाई लगा ली है। अब हमने ना Lace को नीचे की तरफ सीधा कर देना है ऐसे, और यहाँ पे भी एक किनारी की सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे भी हमने ऐसे सिलाई लगा ली है और डिज़ाइन हमारा ये रेडी हो गया है। अब हमने पीछे से पेपर को निकाल देना है। पेपर को निकालना पीछे से बहुत ही आसान होता है क्योंकि सिलाई के साथ ना ये थोड़ा थोड़ा सा फट भी जाता है ऐसे। ये देखिए कितनी आसानी से निकल रहा है ना। तो फ्रेंड्स, मैंने सारे पेपर को पीछे से निकाल दिया है और देखिए कितना खूबसूरत और एकदम नया हमारा ये डिज़ाइन रेडी हुआ है। तो अब हम इसे ना फिटिंग की सिलाई भी लगा लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे ऐसे फिटिंग की सिलाई भी लगा ली है और देखिए कितना खूबसूरत और एकदम यूनिक हमारा ये डिज़ाइन बनके तैयार हुआ है। तो अभी मैं आपको इसे पहन के भी दिखाती हूँ। पहनने के बाद हमारा ये palazzo Pant का डिज़ाइन कुछ ऐसे आ जाएगा। तो आप भी ये वाला डिज़ाइन अपनी palazzo Pant पे ज़रूर ट्राई करें। डिज़ाइन और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और डिज़ाइन के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.